Hello everyone, welcome to School Diaries. तो आज करते हैं MATHS की पढ़ाई। तो आज के वीडियो में हम number and numeration unit number 1 number and numeration का पार्ट 3 देखेंगे। पार्ट 1 और 2 वीडियो ऑलरेडी है, आप देख सकते हैं। ये हमारा लास्ट पार्ट होगा इस चैप्टर का। चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। आज के पार्ट में हम दो कंसेप्ट पढ़ेंगे, इवन नंबर, ऑड नंबर्स और ऑर्डिनल नंबर्स। ठीक है, तो चलिए जल्दी से देखते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं इवन नंबर और ऑड नंबर। इवन नंबर और ऑड नंबर क्या होता है, तो चलिए देखते हैं। यहाँ पे देखिए पिक्चर में दिया है, यहाँ पर एक गर्ल है और यहाँ पर दो गर्ल्स हैं। वो चीज़ें जो दो में होती है, ठीक है, वो है even numbers. Numbers which can put into pairs. Pairs मतलब दो दो का सेट बना सकते हैं, वो सारे नंबर्स होते हैं इवन नंबर्स। और वो नंबर्स जिनको हम दो दो के सेट में नहीं बांट सकते, वो सारे नंबर्स होते हैं ऑड नंबर्स। जैसे कि यहाँ पर एक शू है, एक शू मतलब सिर्फ एक ही है ना, तो उसके दो दो जोड़े हम नहीं बना सकते, तो ये ऑड नंबर है। और अ पेयर ऑफ शूज, जब और जब दो चीज़ों का एक सेट बन जाता है तो वो होते हैं इवन नंबर्स। अब नंबरों के ऊपर देखते हैं कौन से नंबर इवन है और कौन से नंबर ऑड नंबर्स हैं। तो देखिए इवन नंबर और ऑड नंबर क्या होता है। देखिए मैंने यहाँ पर जो है पूरा 1 से लेकर 10 तक के नंबर लिखे हैं। ठीक है, अब पता लगाते हैं इसमें से इवन नंबर कौन सा है और ऑड नंबर कौन सा है। तो सपोज ये आपका प्लेट है और ये आपकी फ्रेंड का प्लेट है। अब हम देखेंगे कि कौन कौन से नंबर्स इवन नंबर में आते हैं और कौन कौन से ऑड नंबर में आते हैं। सो सबसे फर्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। मान लीजिए 1 चॉकलेट है, ठीक है, हमारे पास सिर्फ एक ही चॉकलेट है। क्या ये चॉकलेट आप अपने और आपके फ्रेंड के बीच में इसको बांट पाओगे? एक चॉकलेट को हम क्या बांट पाएंगे? नहीं, ये सिर्फ एक ही आदमी को मिल पाएगा, है ना। सो ये नंबर एक ऑड नंबर है। देखिए यहाँ पे 2 चॉकलेट्स हैं, तो अब हम जो है इन 2 चॉकलेट्स को इक्वली बांट सकते हैं, यानी दो लोगों में बांट सकते हैं। एक, एक चॉकलेट मिलेगा आपको और एक चॉकलेट मिलेगा आपकी दोस्त को। सो देखा आपने, वो नंबर्स जिनको हम दो लोगों के बीच में इक्वली शेयर कर सकते हैं, इक्वली बांट सकते हैं, वो नंबर्स होते हैं इवन नंबर। अब नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, यहाँ पर मैंने 3 बॉक्सेस रखे हैं। सो क्या 3 बॉक्सेस आप में और आपके फ्रेंड में बांट सकते हैं? देखिए एक मिलेगा आपको, एक मिलेगा आपकी फ्रेंड को, पर इस बीच वाले का क्या होगा, है ना। तो ये बीच वाले नंबर का क्या होगा, ये कौन लेगा? तो 3 चीज़ों को भी हम दो लोगों के बीच में नहीं बांट सकते। सो 3 भी एक इवन नंबर नहीं है। सो 1 एक इवन नंबर नहीं है क्योंकि एक चीज़ को हम आप में और आपके दोस्त में नहीं बांट सकते, पर 2 एक इवन नंबर है, इसको हम इक्वली दो लोगों में बांट सकते हैं।
Then three, जब तीन चीज़ें होती है, तीन चीज़ों को भी हम दो लोगों के बीच में नहीं बांट सकते। सो थ्री हो गया ऑड नंबर। बट जब फोर आता है सो फोर को हम दो लोगों के बीच में बांट सकते हैं। सो फोर हो जाएगा इवन नंबर। फोर को कैसे बांटेंगे? टू मिलेगा आपको और टू मिलेगा आपकी फ्रेंड को, है ना? इक्वली बांट सकते हैं ना। तो वो सारे नंबर्स जिनको हम दो लोगों में बांट सकते हैं, मतलब आपको, आप में और आपके फ्रेंड में हम इक्वली बांट सकते हैं, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होगा, चीजें आराम से दो लोगों में बढ़ जाएगी। वो सारे नंबर्स होते हैं इवन नंबर्स। अब नेक्स्ट देखिए नंबर फाइव। नंबर फाइव को भी हम इक्वली नहीं बांट सकते। फाइव चीजें होंगी तो एक पर्सन को टू मिलेगा और दूसरे को थ्री मिल जाएगा, तो ये नहीं हो सकता है ना। तो फाइव भी एक इवन नंबर नहीं है, फाइव को भी हम काट देते हैं क्योंकि ये ऑड नंबर है। नेक्स्ट नंबर देखिए नंबर सिक्स। सिक्स को हम इक्वली बांट सकते हैं, आपको मिलेगा थ्री, आपकी फ्रेंड को भी मिलेगा थ्री। सो सिक्स एक इवन नंबर है। सेवन एक इवन नंबर नहीं है क्योंकि इक्वली नहीं बांट सकते। एट एक इवन नंबर है क्योंकि इसको भी हम इक्वली बांट सकते हैं, क्योंकि आपको मिलेगा फोर, आपकी फ्रेंड को भी मिलेगा four. So four plus four होता है एट, है ना। सो एट भी इवन नंबर है, इक्वली हम बांट सकते हैं। Then nine even number नहीं है और टेन भी इवन नंबर है। फाइव प्लस फाइव, एक पर्सन को फाइव, दूसरे पर्सन को भी फाइव, ठीक है। सो देखा आपने कैसे इवन नंबर ऑड नंबर का पता लगाते हैं। अब ये नंबर्स आपको याद भी रखने हैं। अभी वन हो गया हमारा ऑड नंबर क्योंकि वन को हम नहीं बांट सकते, एंड टू है even number, three odd number, four even number, five odd number, six even number, ठीक है। तो देखा आपने एक एक नंबर को छोड़ के इवन ऑड नंबर आता है, है ना। एक इवन होता है, अगला ऑड होता है, देन एक इवन ऑड, ऐसे ही चाहे नंबर्स कितने भी बड़े होते चले जाए, इवन नंबर ऑड नंबर ऐसे ही होगा, ठीक है। तो सेवन हो गया ऑड नंबर, एट हो गया इवन नंबर, नाइन हो गया ऑड नंबर और टेन हो गया इवन नंबर, ठीक है। अभी क्लियर हुआ? सो देखिए कौन कौन से नंबर्स हैं जो इवन नंबर हैं, टू, फोर, सिक्स, एट और टेन, ठीक है। तो ये सारे हैं इवन नंबर्स और ऑड नंबर्स कौन से हैं, वन, थ्री, फाइव, सेवन, नाइन, ठीक है। सो ये सारे हैं इवन नंबर्स और ये सारे हैं ऑड नंबर्स। अभी आपको क्लियर हुआ इवन नंबर ऑड नंबर। तो ये हो गया छोटे नंबरों के ऊपर। अब ना मान लीजिए आपका एक, आपको एक बड़ा नंबर मिल गया 45, और इसको आपको पता लगाना है कि ये इवन नंबर है कि ऑड नंबर है। तब आप क्या करोगे, हर नंबर का लास्ट डिजिट देखोगे, ठीक है, क्योंकि जो वंस प्लेस में होता है ना वही डिसाइड करता है ये नंबर इवन है कि ऑड। देखिए वंस प्लेस में आपका पहला नंबर फाइव है और फाइव क्या है, फाइव एक ऑड नंबर है, सो फोर्टी फाइव होगा ऑड नंबर। अब देखिए यहाँ पर मैंने कुछ नंबर्स लिखे हैं और इसमें पता लगाते हैं कि ये ऑड है कि इवन। तो बहुत ही आसान है, आपको सिर्फ नंबर का लास्ट नंबर देखना है। तो देखिए ये है नंबर 18, तो 18 में लास्ट में क्या आ रहा है, 8 आ रहा है और 8 है हमारा इवन नंबर है ना, 8 हमें पता है इवन नंबर है, सो नंबर 18 भी इवन नंबर है, ठीक है। अभी समझ में आ रहा है आपको। नेक्स्ट नंबर है 27, तो देखिए लास्ट डिजिट 7, 7 क्या है, 7 एक ऑड नंबर है, सो 27 नंबर हो जाएगा आपका ऑड नंबर, ठीक है। तो ऐसे हम पता लगाते हैं, चाहे कितना भी बड़ा नंबर हो आपको सिर्फ लास्ट डिजिट देखना है। लास्ट नंबर देखिए 9, 39 का 9, 9 है ऑड नंबर, ठीक है, तो ये नंबर हो जाएगा ऑड नंबर। 62, तो 62 में लास्ट डिजिट देखिए 2, 2 से खत्म हो रहा है, है ना, सो 2 क्या है, 2 एक इवन नंबर है, सो 62 हो गया आपका even number. Then next number 81, so 1 देखिए लास्ट में 1 है हमारा ऑड नंबर, सो 81 हो जाएगा ऑड नंबर, ठीक है। तो आप आराम से पता लगा सकते हैं, चाहे वो 2 डिजिट नंबर हो, 3 डिजिट नंबर हो या 4 डिजिट नंबर हो। देखिए यहाँ पर मैंने 3 डिजिट नंबर लिखे हैं, मतलब 3 डिजिट्स हैं। तो देखिए ये भी बताना आसान है कि ये इवन नंबर है कि ऑड नंबर है। हमें क्या देखना है, हमें सिर्फ लास्ट नंबर देखना है, 9, 9 क्या है, ऑड नंबर है, तो ये 739 हो जाएगा ऑड नंबर। अब नेक्स्ट देखिए 451, सो 1 क्या है, ऑड नंबर, सो ये 451 है ऑड नंबर। नेक्स्ट नंबर 396 है ना, 396। सो लास्ट नंबर देखिए 6, 6 क्या है, इवन नंबर, सो 396 हो जाएगा इवन नंबर, ठीक है। अभी आप आराम से पता लगा सकते हैं कोई भी नंबर है ना कि वो ऑड नंबर है कि इवन नंबर है, आपको जस्ट उस नंबर का लास्ट डिजिट देखना है जो कि वंस प्लेस में होता है, ठीक है, और हम पता लगा लेंगे कि वो ऑड नंबर है या इवन नंबर। और कौन कौन से नंबर इवन नंबर्स हैं, 2, 4, 6, 8 और 0, क्योंकि 1 का लास्ट नंबर क्या है, 0 है, है ना, तो 0 एक इवन नंबर है और बाकी सारे हैं ऑड नंबर्स, ठीक है। तो ये नंबर्स आप याद रखिए, हमेशा इवन ऑड नंबर एक एक नंबर छोड़ के होता है, ठीक है। तो ये हो गया इवन और ऑड नंबर। अब देखते हैं बुक में। सो देखिए यहाँ पर बताया भी गया है odd numbers end with, odd numbers खत्म होते हैं 1 से, 3 से, 5 से, 7 से और 9 से। और जब 2, 4, 6, 8 ज़ीरो ये नंबर्स लास्ट में लगते हैं तो वो नंबर्स होते हैं इवन नंबर्स। अब देखिए यहाँ पर हमें क्या करना है, डॉट्स बनाकर हमें दिखाना है कि ये इवन नंबर है कि ऑड नंबर। तो ये सो देखिए थ्री is odd मतलब थ्री डॉट्स हमें यहाँ पर बनाने होंगे। वन टू थ्री, तो आप थ्री डॉट्स यहाँ पर बनाएंगे। देन फोर इज इवन, फिर क्या बताया है देखिए फोर इज इवन, तो हम यहाँ पर फोर डॉट्स बनाएंगे। वन टू थ्री फोर, देखा आपने, हम टू टू में इसको बांट सकते हैं। फाइव ऑड नंबर है, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, तो फाइव डॉट्स बना देंगे। देन सिक्स इज इवन, हम सिक्स को दो दो सेट में बांट सकते हैं। देखिए one two one two one two, देखा आपने, सिक्स को हम दो दो सेट में बांट सकते हैं, तो सिक्स एक इवन नंबर है। देन यहाँ पर आपको सेवन डॉट्स बनाने हैं, ठीक है, और यहाँ पर एट डॉट्स बनाने। तो इस तरीके से आप ये कंप्लीट करेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट देखिए, write the next odd number after. So आपको जो है नेक्स्ट ऑड नंबर लिखना है। ये देखिए यहाँ पर जो है थर्टीन नंबर दिया है। सो नेक्स्ट ऑड नंबर कौन सा होगा, थर्टीन के बाद नेक्स्ट नंबर फोर्टीन है, फोर्टीन इवन होगा और उसके बाद आएगा ऑड नंबर जो कि फिफ्टीन है, यहाँ पर दिया है। तो मैंने बताया था ना आपको, एक नंबर हमेशा इवन आता है और इवन के बाद फिर हमेशा ऑड नंबर आता है, फिर इवन आता है, फिर ऑड आता है, फिर इवन, फिर ऑड, ठीक है, ऐसे ही नंबर्स जाते हैं। सो थर्टीन के बाद नेक्स्ट ऑड नंबर होगा फिफ्टीन। देन नेक्स्ट देखिए फिफ्टी सेवन, फिफ्टी सेवन के बाद फिफ्टी एट इवन नंबर होगा और देन फिफ्टी नाइन, सो हम यहाँ पे फिफ्टी नाइन लिखेंगे। देन नाइन्टी सिक्स, तो नाइन्टी सिक्स इवन नंबर है, है ना, तो नाइन्टी सिक्स के बाद कौन सा ऑड नंबर होगा, नाइन्टी सेवन ही होगा, क्योंकि नाइन्टी सिक्स इवन है और, और इवन के बाद आता है ऑड नंबर, है ना, सो नाइन्टी सिक्स के बाद नाइन्टी सेवन ऑड नंबर होगा। देन नेक्स्ट देखते हैं one hundred and eleven, so one hundred and eleven के बाद नेक्स्ट ऑड नंबर कौन सा होगा, वन हंड्रेड एंड थर्टीन, है ना, क्योंकि वन हंड्रेड एंड ट्वेल्व तो इवन नंबर होगा, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको ये सारे नंबर्स कंप्लीट करने हैं, एक एक नंबर को छोड़कर लिखना है अगर आपको ऑड नंबर दिया होगा, और अगर इवन नंबर दिया है जैसे कि यहाँ पे थ्री नाइन्टी फोर है तो एक एक नंबर छोड़ेंगे तो आपको इवन नंबर मिलेगा, है ना, तो आपको नेक्स्ट नंबर ही लिखना है क्योंकि नेक्स्ट नंबर आपका ऑड नंबर होगा, जैसे थ्री नाइन्टी फाइव, ठीक है। तो इस तरीके से हम इवन ऑड नंबर लिखेंगे। आगे देखते हैं, जैसे हमने नेक्स्ट ऑड नंबर लिखा था, अब हमें नेक्स्ट इवन नंबर लिखना है, ठीक है। तो वो भी इजी है, अगर इवन नंबर दिया है तो एक एक नंबर छोड़ के लिखिए और अगर ऑड नंबर दिया है तो जस्ट नेक्स्ट नंबर लिखिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए फोर्टी सिक्स दिया था जो कि इवन है, सो एक नंबर छोड़ के फोर्टी एट हो गया नेक्स्ट इवन नंबर। देन सिक्सटी सेवन दिया है सो ये तो ऑड नंबर है। सो इवन नंबर क्या होगा? नेक्स्ट नंबर ही इवन नंबर होगा 68 then 190 190 का नेक्स्ट इवन नंबर क्या होगा? 191 को छोड़ दीजिए 192 then 222 223 को छोड़ के 224 ठीक है, अभी क्लियर हुआ? से बाकी के भी नंबर्स को कंप्लीट करिए। अब देखते हैं आगे क्या बताया है। आगे देखिए, जो नंबर्स ऑड नंबर्स है ना, उनमें आपको ब्लू कलर करना है और जो नंबर्स इवन नंबर्स हैं उनमें आपको येलो कलर करना है। सो देखिए आप कैसे पता लगाएंगे, आपको सिर्फ लास्ट नंबर देखना है। जैसे सेवन ऑड नंबर है तो ये नंबर हो जाएगा आपका odd number. Then forty two, two even number है सो 42 है इवन नंबर। 761 तो वन क्या है, वन ऑड नंबर है तो 761 ऑड नंबर है। ठीक है, तो ऐसे आपको पता लगाना है। 904, 4 क्या है, इवन नंबर है तो ये 904 इवन नंबर है। सो आपको ऑड नंबर को ब्लू कलर करेंगे और जो इवन नंबर होगा उसमें आपको येलो कलर करना है। ठीक है, तो ये आप कर सकते हैं, आप आराम से ढूंढ सकते हैं हर डिजिट का लास्ट नंबर को देख के। पैटर्न्स, तो पैटर्न्स हमें पता है एक एक नंबर छोड़ के दे सकते हैं या दो दो नंबर छोड़ के दे सकते हैं या तीन तीन नंबर छोड़ के दे सकते हैं। ऐसे होते हैं ना पैटर्न्स, मतलब जैसे जैसे उन्होंने दिया है आपको भी वैसे वैसे नंबर्स को आगे ले जाना होता है। तो अभी यहाँ पे देखिए ऑड नंबर्स के साथ पैटर्न्स करना है, यानी इस पैटर्न में इवन नंबर बिल्कुल नहीं आएगा, सिर्फ ऑड नंबर की लाइन चलेगी। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि यहाँ पे दिया है कि ये पैटर्न में ऑड नंबर्स ही आएगा। सो देखिए 73 ऑड नंबर है, क्यों? क्योंकि 3 ऑड नंबर है। देन नेक्स्ट उन्होंने दिया है 75, यानी 74 को छोड़कर 75, तो आपको भी एक एक नंबर छोड़कर लिखना है। तो नेक्स्ट क्या लिखेंगे आप, 75 के बाद 76 को छोड़ के 77 लिखेंगे, देन 79 लिखेंगे, देन 81 लिखेंगे। एक एक नंबर को छोड़कर आप ये पैटर्न कंप्लीट करेंगे। और उसी तरीके से ये भी आपको करना है एक एक नंबर छोड़ के। और यहाँ पे देखिए 49, 249 के बाद 250 को छोड़ दिया है, 251 लिखा है। सो यहाँ पर भी एक एक नंबर को छोड़कर लिखेंगे। नेक्स्ट देखिए 653, 54 को छोड़ दिया, देन 655 लिख दिया। और ये भी एक एक नंबर को छोड़कर आपको लिखना है, लेकिन सिर्फ ऑड नंबर्स आएंगे क्योंकि इवन नंबर को हम स्किप कर देंगे। और उसी तरीके से अब इवन नंबर्स का पैटर्न करेंगे तो सेम है, कुछ चेंजेस नहीं करने, एक एक नंबर को छोड़कर आपको लिखते चले जाना है। ठीक है, जैसे 64 दिया है, फिर 66, अब नेक्स्ट आएगा 68, फिर आएगा 70। तो क्या करना है, एक एक नंबर को छोड़ छोड़कर आपको लिखते चले जाना है। ठीक है, उसी तरीके से 108, सो नेक्स्ट आएगा 110 क्योंकि 9 को छोड़ देंगे, देन 112, 114, 116।
sixteen, one hundred and eighteen. ठीक है, तो एक एक नंबर को छोड़कर आप इवन नंबर की लाइन बनाएंगे। देन 550, तो 551 को छोड़ दिया, 552, देन 554। ठीक है, तो ऐसे आपको ये लाइन कंप्लीट करनी है। और यहाँ पे 742, सो नेक्स्ट क्या आएगा, 42 के बाद 43 को छोड़ देंगे और 744, देन 746। ठीक है, तो ऐसे आपको ये पैटर्न भी कंप्लीट करना है। अब आगे देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या है, ऑर्डिनल नंबर्स। ऑर्डिनल नंबर्स मतलब किसी नंबर का, किसी नंबर को जब हम एक स्थान देते हैं, एक पोजीशन देते हैं। सो दो नंबर्स हैं, एक है कार्डिनल नंबर्स और दूसरा है ordinal numbers. So cardinal numbers मतलब जो हमारे नॉर्मल नंबर्स होते हैं, 1 2 3 4 5 6। जब हम नॉर्मल नंबर्स बोलते हैं ना, तो वही होते हैं कार्डिनल नंबर्स। और ऑर्डिनल नंबर्स मतलब जब नंबर्स को हम एक पोजीशन में बताते हैं, वो कैसे, देखिए फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, हम बोलते हैं ना ऐसे। वन को क्या बोलते हैं हम, वन को बोलते हैं फर्स्ट, ये फर्स्ट आया। और जब कोई सेकंड नंबर पे है, दूसरे नंबर पे है, तो हम बोलते हैं ये सेकंड आया। सो ये first, second, third, fourth, fifth, six, seventh, eight, nine, tenth. जब हम नंबर्स को इस तरीके से बोलते हैं तब वो होते हैं हमारे ऑर्डिनल नंबर्स। नॉर्मल नंबर्स हो गए कार्डिनल नंबर्स और पोजीशन बताने वाले नंबर्स हो गए ऑर्डिनल नंबर्स। अब देखिए आगे हमें क्या करना है, मैच द नंबर्स। नंबर्स को उनके ऑर्डिनल नंबर्स से मिलाना है। तो जब हम देखिए नंबर्स को ऐसे लिखते हैं ना, first, second, third, fourth, fifth, six, seventh, eighth, ninth, tenth. ठीक है, तो ये होते हैं ऑर्डिनल नंबर्स। अब हमें इनको इनकी स्पेलिंग से मिलानी है। फर्स्ट, फर्स्ट को कैसे लिखते हैं, ये होता है फर्स्ट। देन सेकेंड, देखिए यहाँ पे ये है सेकेंड की स्पेलिंग। देन थर्ड, ये है थर्ड। देन फोर्थ, फोर्थ के पास ले जाएंगे फोर्थ। फिफ्थ, फिफ्थ के पास ले जाएंगे फिफ्थ। तो अब आपको ये स्पेलिंग्स भी सीखनी है, ठीक है। देन सिक्स्थ और फिर सेवेंथ, देन एट्थ, फिर नाइन्थ, नीचे से जाते हैं नाइन्थ, और ये है टेंथ यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको मैच करना है। टिक द ऑड वंस और cross the even ones. Odd number पे टिक मारना है और इवन नंबर पे क्रॉस मारना है, वो भी हमें पता है, है ना। इसमें से ऑड नंबर कौन से हैं, सेवेंथ ऑड है, नाइन्थ ऑड है, थर्ड ऑड है, फर्स्ट ऑड है, फिफ्थ ऑड है, है ना। और बाकी सब इवन नंबर हैं। कौन कौन से, sixth even, eighth even, tenth even, then fourth even and second even. ठीक है, तो इस तरीके से कंप्लीट करेंगे।
The next question देखिए, tick the fifth fruit from left. Left से आपको फिफ्थ फ्रूट पर टिक मारना है। सो फिफ्थ मतलब पांचवें फ्रूट पे, और वो स्टार्ट कहाँ से करना है? लेफ्ट से, मतलब इस तरफ से स्टार्ट करना है। क्यों? जब आप अपने बुक में देख रहे हो तो आपका लेफ्ट हैंड कहाँ पर है? इसी साइड है ना, इस तरफ आपका लेफ्ट हैंड आ रहा है और इस तरफ आपका राइट हैंड आ रहा होगा जिससे आप लिखते हो। यहाँ से इन्होंने बोला है कि लेफ्ट साइड से स्टार्ट करिए गिनना। सो लेफ्ट मतलब यहाँ से, तो गिनते हैं। सो ये है फर्स्ट, ये है सेकंड, ये है थर्ड, ये है फोर्थ और ये स्ट्रॉबेरी है फिफ्थ, है ना। और फिफ्थ पे हमें टिक मारना है, तो यही हमें यहाँ पे करना है, फिफ्थ फ्रूट पे टिक मारना है। तो उसी तरीके से यहाँ पर क्या करना है, थर्ड एनिमल फ्रॉम राइट। अब राइट कौन सा है? ये वाला साइड, यहाँ से होता है आपका राइट साइड, ठीक है। तो इस तरफ से, सो इस तरफ जाएगा। सो यहाँ से आपको काउंटिंग करनी है थर्ड एनिमल तक। सो यहाँ से गिनना शुरू करते हैं, फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड, है ना। थर्ड पूछा है ना, सो हम थर्ड एनिमल पे टिक मार देंगे। सो एलिफेंट है आपका third animal from right side. Next question देखिए, eighth chick from left. Left मतलब इस तरफ से, तो यहां से काउंटिंग करेंगे। सो ये लेफ्ट राइट ध्यान रखना है, ठीक है। लेफ्ट मतलब हमेशा इस तरफ से स्टार्ट होता है, जो आपका लेफ्ट साइड है ना, ना तो बुक का लेफ्ट साइड हमेशा इस तरफ होगा, क्योंकि आपका लेफ्ट हैंड इसी तरफ आ रहा है ना जब आप बुक के सामने बैठे हो, और राइट साइड हमेशा इस तरफ से आएगा। सो एट्थ चिक को हमें टिक मारना है। सो देखते हैं, first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eight. तो ये है एट चिक, तो एट चिक पे टिक मार देंगे। अब आगे देखते हैं, अभी हमें ऑर्डिनल नंबर्स ही करने हैं। सो देखिए, the position of A in balloon. तो ये जो बलून वर्ड है ना, इसमें ए की पोजीशन हमें बतानी है कि वो कौन सी पोजीशन पे है। सो देखते हैं, ए देखते हैं। सो देखिए बी है फर्स्ट पे और ए है सेकंड पे, तो हम यहाँ पे लिखेंगे सेकंड, ठीक है। सो ए की पोजीशन है second. Then position of Q in Mozambique, तो इस स्पेलिंग में Q की पोजीशन क्या है? सो काउंट करेंगे यहाँ से, देखिए first, second, third, fourth, fifth, six, seventh, eighth, eighth number पे है Q, तो हम यहाँ पे एट्थ लिखेंगे। Then position of S in gorgeous, count करके देखते हैं। फर्स्ट लेटर से काउंट करिए, first, second, third, fourth, fifth, six, seven, eighth, यहाँ पर भी एट्थ नंबर पे है एस, ठीक है। Then position of H in Stockholm, तो स्टॉकहोम स्पेलिंग में एच की position first, second, third, fourth, fifth, sixth, H कौन से नंबर पे है? सिक्स्थ पोजीशन पे है, तो हम यहाँ पे सिक्स्थ लिखेंगे। तो इस तरीके से आपको ये कंप्लीट करना है। अब देखिए यहाँ पर भी ऑर्डिनल नंबर्स की ही एक्टिविटी है। देखिए तो यहाँ पे देखिए कुछ ब्लैंक्स दिए हैं, आपको ये ब्लैंक्स जो है फिल करने हैं। कैसे करेंगे? तो ये जो है पोजीशंस दिए हैं इन लेटर्स के, तो उसी पोजीशन में जाकर आप ये लेटर्स लिखेंगे ना तो आपको एक सिटी का नाम मिलेगा। तो फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर पे क्या लिखना है, देखिए बी लिखना है, है ना। सो चलिए यहाँ पे बी लिख देते हैं। देन सेकेंड नंबर पे एच लिखना है, तो H, then third O, fourth P, fifth A, then sixth L। तो ये कौन सी सिटी का नाम मिला हमें? भोपाल। मध्य प्रदेश एक स्टेट है ना इंडिया का, उसका कैपिटल है भोपाल। ठीक है, ये भी करेंगे। सबसे पहले क्या लिखेंगे, फर्स्ट में जो आया है वो लिखेंगे एल, देन लिखेंगे second U, then third C, fourth K, fifth N, sixth O, seventh W और हमें मिल गया लखनऊ। उत्तर प्रदेश का कैपिटल है लखनऊ। ठीक है, तो हमें दो सिटीज के नाम मिले जो कि कैपिटल्स हैं। आगे भी देखिए वही करना है हमें। देखिए यहाँ पे मिस्टर शर्मा की फैमिली है। सो यहाँ पे बताया कि मिस्टर शर्मा की फैमिली है जो कि लेफ्ट साइड से खड़ी है, ये है ना लेफ्ट साइड। सो यहाँ से आपको हर चीज़ काउंट करना है, ठीक है, लेफ्ट साइड से। तो ये बेबी होगा फर्स्ट में, ये ग्रैंडपा होंगे सेकंड में, देन ये रोहित होगा थर्ड में, grandma fourth, Tia fifth, Sharma sixth, Neel seventh, seventh और ब्रूनो एट। तो ये इनकी पोजीशन है जिस पोजीशन में वो खड़े हैं, ये हमें पता है, ठीक है। तो अब हम इसके क्वेश्चन आंसर्स देखते हैं। सो देखिए सबसे पहले क्या पूछा है, who is holding the ice cream. Ice cream किसने पकड़ी है? आइसक्रीम पकड़ी है रोहित ने, तो आप यहाँ पे रोहित लिखेंगे, ये रोहित की स्पेलिंग आप यहाँ पे लिखेंगे। देन नेक्स्ट देखिए, who is at the first position in the line. First position में कौन है? बेबी है ना, सो यहाँ पर आप बेबी लिखेंगे। Dog is at dash position in the line. Dog कौन सी पोजीशन में है? तो काउंट किया था ना हमने यहाँ से सबकी पोजीशंस को, और डॉग कौन सी पोजीशन पे है? एट्थ पोजीशन पे है, है ना। सो हम यहाँ पर एट्थ लिखेंगे, ठीक है, कि एट्थ पोजीशन पे है। और उसके बाद in which position is grandma standing. Grandma कौन सी पोजीशन पे खड़ी है? देखिए हमने काउंट किया था, ग्रैंडमा खड़ी है फोर्थ पोजीशन पे, ठीक है। तो हम यहाँ पे फोर्थ लिखेंगे कि ग्रैंडमा फोर्थ पोजीशन पे खड़ी है। फिर क्या पूछा है, in which position is Tia standing. Tia कौन सी पोजीशन पे है? फिफ्थ।
हमने काउंट किया था ना, तो टिया फिफ्थ पोजीशन पे है, तो हम यहाँ पर फिफ्थ लिखेंगे कि टिया फिफ्थ पोजीशन पे है, ठीक है। Then next, in which position is Neel standing? Neel, ये है नील, ठीक है, तो नील कौन सी पोजीशन पे है? सेवेंथ पोजीशन पे है, है ना। सो हम सेवेंथ पोजीशन लिखेंगे और इस तरीके से हम ये एक्टिविटी भी कंप्लीट करेंगे। सो होप कि आपको समझ में आया होगा कि ऑर्डिनल नंबर्स क्या होते हैं, ठीक है। जब हम नंबर्स की पोजीशन बताते हैं तो वो है ऑर्डिनल नंबर्स, और जब नंबर्स को सीधे-सीधे हम नंबर की तरह पढ़ते हैं लाइक 1 2 3 4, तो वो होते हैं हमारे कार्डिनल नंबर्स, ठीक है। तो ये है ऑर्डिनल नंबर और कार्डिनल नंबर, और हमने पढ़ा इवन नंबर और ऑड नंबर। इवन नंबर जो, जो हम दो लोगों के बीच में इक्वली शेयर कर सकते हैं, और ऑड नंबर जो हम दो लोगों के बीच में इक्वली बांट नहीं सकते। और इसी के साथ हमारा unit number 1 number and numeration भी यहाँ पर कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट यूनिट करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।